हेलो फ्रेंड्स क्रियंदा निटर पे आप सब का बहुत-बहुत स्वागत है आप सब व्यूवर्स को पता है कि हम जैकेट बुन रहे हैं तो फ्रेंड्स जैकेट के मैं दो वीडियो पहले अपलोड कर चुकी हूं बैक साइड का और बैक साइड के जो शोल्डर की कटिंग का तो फ्रेंड्स ये वाला जो आज का वीडियो है ये इसके लेफ्ट पॉर्शन का रहेगा जो फ्रंट पॉर्शन होते हैं उसमें जो लेफ्ट पला होता है उसका ये वीडियो रहेगा तो मैंने ये दिखिए इसमें बिल्कुल हट के बनाया है ये ये इसका पैटन है ये आ आप चाहें तो आई कोड चलाएंगे जब तो इसमें आप जीप भी लगा सकते हैं इसमें जीप बहुत अच्छी तरह से लगती है तो मैं तो इसमें बटन ही लगाने वाली हूं आप इसमें जीप भी लगा सकते हैं और मैं आपको यह पला देखे दिखा देती हूं बहुत सारे वीवर्स की फ़र्माइश आ रही थी कि जल्दी जल्दी इसका आगे वाला पला भी बताया जाए तो फ्रेंड्स यह मैंने बुनके कम्प्लीट कर लिया है तो यह देखिए यहां पे इसका शोल्डर कट है और यह इसका जो नेक है यह मैंने दूसरी साइट का बन आया है ऐसे वाला इसकी भी बहुत फर्माइश थी कि ऐसे वाला बताया जाए तो फ्रेंड्स यहां पे देखिए यह खतम हो चुका है और यहां पे थोड़ी सी मैंने इसमें बटन पट्टी बुनी है तो यह मैं स्टेप बाई स्टेप आपको सारा बताने वाली हूं अच् सबसे पहले मैं आपको इसका हिसाब कताब बता देती हूं कि इसमें मैंने फंदे कैसे कैसे लिये हैं तो यहां से यह दिखी यह टोटल फंदे जो मैंने लिये हैं यहां तक यह 60 फंदे टोटल लिये हैं तो यह डिजाइन तक फ्रेंड्स हमारे हैं यह 50 फंदे और यह 10 फं से बटन पट्टे के अगर आपको आई कोड नहीं बनाने हैं तो अपने हिसाब से इसमें फंदे ले सकते हैं तो यह बारा के मल्टिपल करते हुए साथ में प्लस वन करेंगे और उसके बाद एज के लिए इदर वाला जो एज इसमें चलेगा उसके लिए प्लस वन ओर करेंग तो बारुचोकहडताली चार इसमें बनाए हैं 48 और प्लस वन करेंगे इसमें और प्लस वन ओर करेंगे एज के लिए तो यह नीचे से इसका ऐसा हिसाब कताब है आप अपने हिसाब से इसमें फंदे लगा सकते हैं अगर आपको आपने बैक साइड में फंदे डाले हैं हिसाब से तो चलिए फ्रेंडस अब मैं आपको इसका थोड़ा सinely बता देते हूं design मैं आपको पहले शो कर चुकित हूँ थोड़ा साब को starting इसकी बताती मैं छोटे में आप इसका पैटर्न बता दूंगी इसमें मैंने टोटल हैं 26 फंदे दस फंदे इसके बटन डाल लिए तो पहले हम क्या करेंगे इसमें एक सिलाई जो है उल्टी बुन के कम्प्लीट करेंगे जैसे हमने उसमें किया था देखिए ऐसे यह रॉंग साइड है तो पूरी सिलाई आप इसमें उल्टी बुनते हुए निकाल लीजिए मैं भी कर लेते हूं फिर दिखाती हूं देखिए फ्रेंड्स रॉंग साइड वाली सिलाई मैंने उल्टे बुनके कम्प्लीट कर लिए अब आते हैं इसकी राइट साइड में यह अब मैं आपको यहां से थोड़ा सा बताना चाहूंगी यह देखिए यह इसकी राइट साइड है तो हम यहां से यह देखिए यहां पे भी यह इसकी राइट साइड है तो आप यहां से देख सकते हैं कि इधर से हमें पहले पैटन स्टार्ट करना पड़ेगा इसका और उस अब हम यहां पर यह लेफ्ट साइड का पल्ला है तो हमारी जो बटन पट्टी है यह इदर को आएगी तो हमें क्या करना पड़ेगा पहले हम इसमें पैटन स्टार्ट करेंगी तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो चलिए फ्रेंड्स पैटन स्टार्ट करते हैं मैंने आपको य एक हमने एस्टिच उतार लिया, एस्टिच है हमारे पास साइड पे, उसमें भी हमने रखा था, तो पहले हम क्या करते हैं पैटर में दो का एक, ये दिखिए, दो का एक करेंगे, एक, दो, तीन और ये चार, अगर आपके मल्टिपल्स सही हैं तो आपका पैटर अपने आप स ही आजाएगा, मल्टिपल्स गलत हैं तो पैटर गलत हो जाएगा, तो आपको मल्टिपल्स अच्छी तरह से करने हैं, तो यहां से एक एस्टिच हो गया, दो का एक कर दिया, एक, दो, तीन, चार फंदे उल्टे बुन लिये, और यहां पे जाली आजाएगी, और फिर से य चोटी सी जो जैसे मैंने आपको बनानी बताए थी, वो ही बनाएंगे, तीन फंदों का यहां पे एक फंदा होगा, देखिए कैसे, दो फंदे ऐसे उतार लेंगे हम सीधे से, और तीसरा फंदा बुन लेंगे, और जो दो फंदे हमने उतारे हैं, इनको उपर से फिर से हम 1, 2, 3, और यह 4, चार फंदे सीधे बुनेंगे, जाली आएगी यहां पे, और यह धागा पीछे रहने देंगे, उल्टा फंदा बुन लेंगे यहां पे, यह देखिए यहां जाली आगे फिर से, और एक हो गया यह उल्टा, दो, तीन, और यह 4, चार फंदे उल्टे बुन लिए मैंने, अब यहां पे देखिए क्या करेंगे, दो फंदों का एक फंदा करेंगे, यह देखिए ऐसे, दो फंदों का एक फंदा करेंगे, अब देखते हैं, दो, चार, छे, आठ और दस, यह फ्रेंस दस हमारे बटन पट्ट के फंदे बच गहें हैं तो यहां तक यह दिख आपका ऐसे पैटरन आना चाहिए लास्ट मे भी आप का दो का एक आना चाहिए और पहले भी आपका दो का एक आना छहिए और बीच में जैसे आपका प Авजैना चाहिए तो आप ब्रॉस अब आप देख लीजिए तो आपको पैटन और भी अच्छी तरह से क्लीर हो जाएगा तो यहां थोड़ा मैंने आपको सैटिंग करना बताईए तो यहां दो का एक होके दस फंदे आपके पास बचेंगे यह बटन पट्टी के रहेंगे इनको आपको कैसे उनना है उल्टा बुन पूरी उनको मैं देखिए साथ फंदे हम उल्टे बुन लेंगे दिखिए ऐसे यह साथ फंदे मैंने बटन पट्टी के उल्टे बुन लिए अब हमारे पास तीन फंदे हैं इसमें हम आई कोड चलाएंगे इसको आप ध्यान से देख लीजिए जब आप इदर से आएंगे तो आपको कैसे बुनना है अब जो उद्र से रोंग साइड की सलाई आएगी तो कैसे बुनना है ये एक बार ही मैं आपको बताऊंगे देखिए यहां पर ये एक फंदा आप सीधा बुनेंगे तीन में से ये जो बीच वाला फंदा है धागा अपनी तरफ करके उल्टा इसको फिर से सीधा बुनेंगे तो फ्रेंड्स ये रो वन हमारी इसमें कम्प्लीट होती है पैटर्न की सेकंड रो में है इसमें आप बाकी रो तो सारी उल्टी बुने जाएगी यहां पर आप आई कोड देख लीजिए कैसे बनेंगी ये पहला फंदा रोंग साइड से उतार ले जाएगे और ये वाला फंदा ऐसे उल्टा उतार लेंगे तो ये फ्रेंड्स आपकी जैसे मैंने दो स्लाइया आपको बताई है एक सीधी साइड से बताया है एक यहां से बताया है आपको हर बार ये आई कोड ऐसे ही बुनना है और बाकी आपका पैटर्ण वैसे के वैसे यह देखिए ऐसे कर लिया उसके बाद हम यो हम यह सारे की सारी स्लई होती तो यह हमारी जो है इसकी बटन पंडे हैं यह रही जो यह हो यह हम आदे कीई सारे महते हैं यह जिसमें सारी रहेरा हैं तो पैटरEng आइजी पुन लेते हैं..? तो आप पैटरें यीजी पुन लेगाना क्यकिपा बन लगननेगाय Jesus और मैंने आपको बटनपटी भी बता दी और था प्रश अल्टे लिँस लिएस आप को बन सकते ही और पैटर आई कोड्टी अंप लिए कि इसमें कलर कैसे लगाएंगी तो यह मैं पूरा कर लेते हूं फिर आपको दिखाते हूं देखी फ्रेंड्स मैंने इसकी नो सिलाईयों बुनके पैटर्न की कंप्लीट कर लिए आप देख सकते हैं ऐसे बनके आएगा यह पैटर्न हमारा यहां से दो दो का एक होता जा रहा ह बीच में से और यह बटन पती आपकी बन रही है तो अब मैं आपको कलर लगाना इसमें बता देती हूं थोड़ा सा बाकी पैटर्न आपका वैसे का वैसे चलेगा तो चलिए देखी फ्रेंड्स इसमें मैंने नोवी सिलाई यानिकि 9th रोब उनके सीधी साइड के के इसको हम वैसे के वैसे रैड कलर के साथ ही बुन लेंगे यह दिखी जैसे हम बुन रहे हैं मैंने आपको उच्छी तरह से दोस्लाईयों में बता दिया था और इसको हम ऐसे कर लेंगे अफ्रेंड्स यहां से हम लगाएंगे क्रीम कलर इसका आपको पता है कि रो नंबर 10 में हमें color change करते हैं और wrong side से इसका करना होता है color change तो यहां से आप इसमें ऐसे second color जो भी आपने लगा रख है वो attach कर लेंगे यह दिखे अब मैंने यहां पर इसका second color attach कर लिया है इसमें गांट लगाके थोड़ा सा मैं आपको बून के बताऊंगे क्योंकि इसमें थोड़ा सा अलग है बाकि आपका pattern वैसे का वैसा रहेगा तो यह दिखे रैड color का हम ऐसे करके इदर को और आगे के फंदे जो हैं हमारी बटर्म पट्टी के साथ फंदे जो यह हम बूनेंगे cream color के साथ इवन सारी सिलाई जो आपको पता है रोंग साइड की है यह सारी हमारी उल्टी आती है कि यह मैं cream color के साथ बून के complete करती हूं थोड़ा सा आगे भी आपको इसका आई-cold का मेरे को बताना है यह दिखे ऐसे यह पूरा इस color से उल्टा बूनते हुए आप complete कर लिजिए तीन फंदे आपको आई-cold के इसमें नहीं बुननेया स्टार्टिंग में तो मैं complete करती हूं next इसलाई में आते हूं फिर दिखाती हूं देखे व्रेंड्स राइट साइड की सलाई है यह तो आपको आता है इसलिए मैंने बताया है नहीं यहां पर आपने यह फंदे उल्टे बुन के complete कर लेने बटन पट्टी के यह मैं आई-cold आपको specialist में बताना जाते हूं यह देखे अब यह हमारी क्रीम कलर के साथ आएगी यह देखे सीधा फंदा बुन लेंगे उल्टा यह उतार लेंगे अपनी तरफ करते हुए दागा पीछे की तरफ और सीधा फंदा फिर से बुन लेंगे अब फ्रेंड्स यह आई-cold जो है यह आपकी क्रीम कलर के साथ चल पड़ेगी तो आपको हर जब भी आपको कलर चेंज करना है अब आप आगे रैट लगाएंगे जब तो आपको ऐसे ही लगाना है जैसे मैंने आपको बताया यह याद रखना आपको तो अब आते हैं इसकी रॉंग साइड की सलाई में इसमे और फ्रेंट्स यह आई कोड है ने थोड़े आपको डीला फंदे रखने हैं नहीं तो यह कस के आजाएगी जो आपको फिर बाद में दिक्कत करेगी यह सुंगड जाएगी तो वह अच्छी नहीं लगेगी तो आपको यह जो फंदेंस में थोड़े से आई कोड के हलके से तो यहां पे यह दिखे यह फंदा हम ऐसे उल्टा स्लिप कर रहे हैं तो इसको ऐसे करेंगे अब यहां पे आपको क्या करना है यहां पे आपको ध्यान देना है यह जो रैड कलर का धागा है यह आपको हमेशा ऐसे इसके उपर से निकालना है क्योंकि यह आपको साथ लेके यह दिखी ऐसे यह आपको हमेशा याद रखना है नहीं तो आपका लंबा लंबा धागा जब आप उपर निकालोगे तो वह अच्छा नहीं लगेगा तो आपको हर रोंग साइड की स्लाई में आपको ऐसे धागा इसका साथ लेके चलना यह दिखी जो भी धागा होगा आप इसमें यहां से साथ लेके चलेंगे तो बाकी मैंने आपको सारा इसका अच्छी तरह से बता दिया है पहले यह वाला वीडियो मैं नहीं करने वाली थी सीधा मैं इसका शोल्डर बताने वाली थी नेक बताने वाली थी बट मैंने सोचा कि फिर इसमें आपको बुनने में प चलते जाना है तो color change करना भी मैंने आपको अच्छी तरह से बता दिया कैसे करना है तो अब मैं आपको दिखाते हूं यह दिखी अब आप easy भून लेंगे देखे ऐसा आता जाएगा आपका यह आई-कोड जो है, यह ऐसे आपका चलता जाएगा अब इसमें भी मैं आपको दिखाते हूँ, यह दिखए जैसे इसमें हमने चला रख है और पिछे का धागा दिखा देती हूँ, यह दिखे आपका धागा ऐसे, ऐसे से आपको ऊपर लेते जाना है अगर आप लंबा लंबा लेके जाओगे तो वो अच्छा नहीं लगेगा ऐसे यह शिपा रहेगा इदर से दिखे बिल्कुल भी राइट साइड से बिल्कुल भी आपको ये धागा कहीं नहीं दिखेगा दिखे और रॉंग साइड से ये दिखेगा थोड़ा सा तो ऐसे आपको करना है आप ऐसी वाले आई कोड बना के इसमें जिप भी लगा सकते हैं यहां से सिलाई करते हुए बहुत सुन्दर लगती है तो फ्रेंड्स अब आप इसका वो कर लीजिए शोल्डर तक की लेंथ कम्प्लीट कर लीजिए ऐसे फंदे डालके तो मैं यह कर ल आई है तो अगर फ्रेंड्स आपने पहला वीडियो नहीं देखा है जो मैंने बैक साइड का डाला है तो आप वो देख लीजिए तब ही आपको पता चलेगा कि यह लेंथ उतनी ही बनी है और फ्रेंड्स इसके मैंने शोल्डर जो कट के वीडियो है बैक साइड के वो भी म उसी से आपको शोल्डर कट अच्छी तरह से आएगी इदर का भी आप शोल्डर कट कर लोगे और राइट साइड का भी शोल्डर उसी से आप कट करना सीख लीजिए गा और फ्रेंड्स इसमें मैं सिर्फ आपको इसका नेक जो है वी शेब में मैं बनाने वाली हूं वीद पट्टी वो मैं बताऊंगी कि आपको इसका नेक कैसे डिक्रीज करना है इदर वाले जो शोल्डर कट वाला है वो मैं आपको नहीं बताऊंगी नहीं तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा तो आप बैक साइड के उसमें जाएए शोल्डर कट कि जो मैंने वीडियो डाले ह तो यहां भी रैढ कलर से ही इसका शोल्डर सेम डिस्टेंस पे निकालेंगे तो इधर से फ्रेंड्स आपका इसका शोल्डर निकलेगा तो यसे कि मैंने आपको बताया है कि शोल्डर कर चावीडियो और उसकी डिजाइन सैटिंग इधर कैसे करेंगे वह मैं अच्छी तरह से explain कर चुकी हूं आप इससे पहले वाला वीडियो देख लीजिए प्लीज जाके तभी आपको आएगी तो डिजाइन भी सैटल करना बता दिये मैंने दोनों साइड से राइट साइड से भी लेट साइड से भी तो उसी से आप कर लीजिए तो यहां से मैं आपको बस थोड़ा सा यह दिखा रही हूं आगे मैं आपको इदर वाला शोल्डर वाला वीडियो नहीं दिखाऊंगी तो चलिए यह मैं कर लेती हूं उदर आती हूं फिर मैं आपको नेक दिखाती हूं देखी फ्रेंड्स जैसे मैंने आपको पहले वीडियो में बता दिया था कि जब आप शोल्डर कट करते हैं तो आपको ये पूरी एक डिबी खतम करनी पड़ते हैं डिजाइन की अब क्या करेंगे कि हमें यहां से यहां से हमारा नेक की कटिंग होनी है तो हमें क्या करना है यह वाले डिबी पूरी बंद करनी पड़ेगी तो देखी कैसे करेंगे यहीं से आपका स्टार्ट हो जाएगा आपको असासत डिजाइन की सेटिंग भी करनी है नहीं तो आपको गड़बड हो जाएगा सारा यह देखी यह आपने यहाँ पे एक फंदा बढ़ा लिया है यहाँ वन टू थ्री फोर चार फंदे हमने कर लिये हैं उसके बाद देखी यह वाला यह जो चोटी वाला फंदा है और यह वाला जाली वाला फंदा है इसका दो का एक कर देंगे तो यहाँ पे क्या हो गया हमारी डिब्बी यहीं पे समाप्त होगी यहाँ तक यह वाला खतम हो गया, अब आगे की जो फंदे हैं फ्रेंड्स वो हम सीधे ही बुन लेंगे, देखे ऐसे, इसमें हम बिल्कुल भी डिजाइन नहीं करेंगे, नहीं तो आपके फंदे कम जादा होते रहेंगे, तो आपका सारा वो जो है, जो पैटर्न वो गड़बड हो जाएगा, तो अच्छी तरह से आपको बनाना है, यह दिखिए, तो यहां मैं एक बार आपको बता देती हूं, नेक जो है कटिंग इसकी दूसरी साइड से स्टार्ट होगी, तो यहां पे यह दिखिए, यह सारे फंदे सीधे ही बुने जाएंगे, यहां तक, यहां हम दो का एक कर रहे थ दाएगा, अब यहां पर देखिए, हमारे पास दो, चार, छे और यह साथ, साथ फंदे हमारे बटन पट्टी के हैं, तो इधर से हम बुन रहे हैं, यह उल्टे, तो हमें यहां से यह उल्टा बुनना है, दिखिए, एक बार मैं आपको यह अच्छी तरह से बता देती हूं फिर आप एजीली कर लेंगे, बटन पट्टी के फंदे जो हैं, साथ हमें उल्टे ही बुनने हैं, और यहां से हम जैसे अपने आई कोड बना रहे हैं, वैसे कि वैसी बनाते जाएंगे, यह देखिए, तो इसी के साथ यह रोग खतम कर ली, यहां से हमारा डिजाइन सैटलमे आगे भी अगर हमें जरूरत पड़ेगी, तो हमें यह वाली डिब्बी भी आगे जाके खतम करनी पड़ेगी, तो यह सलाई मैंने कम्प्रीट कर लिए, देखिए फ्रेंड्स, जो लेफ्ट पल्ले की डिक्रीजिंग है, वो हमारी रोंग साइड में होती है, और राइट सा साइड का बल्ला है, तो आप यहां देख सकते हैं, तीन यह आई कोड के हैं फंदे, दो, चार, छे, और यह साथ, बटन पट्टी के हैं, यह मैंने बुन लिए हैं, तो यहां से हम डिक्रीजिंग स्टार्ट कर रहे हैं, तो रो वन, तो हमें क्या करना है कि दो का एक करना है बहुत इजी है, बटन पट्टी के साथ बिलकुल, दो का एक करना है, बाकी हम यह सारी सिलाई जो है, यह उल्टी बुन के कम्प्लीट करेंगे, अपने डिजाइन के हिसाब से, दिखे ऐसे, और उदर अपना शोल्डर भी डिक्रीज करते रहेंगे, वो मैं आपको नहीं ब करते जाना है, यह दिखे, यह हमने यहां बढ़ा लिए फंदा, वान, टू, थ्री, तीन फंदे बुन लिए और यहां पर यह दिखे, हमारे दो का एक हो जाएगा, ऐसे, और फ्रेंड्स यहां पर आपके पास यह पूरे फंदे अभी घटाने के लिए पड़े हैं, तो आप एजी लिए अपना डिजाइन चलाते जाहिए जहां तक, क्योंकि मैं यह डिजाइन जो है, जब मैंने शोल्डर कट का किया था, तो मैंने अच्छी तरफ से इसको सैटिंग करना बताया है, सब तरफ से, तो यह मैं कर लेती हूं, फिर मैं दिखाती हूं, रॉंग साइ यह आपको i-code के और बटन पटी के फंदे बुनने के बाद क्या करना है, फिर से आपको 2 काए करना है यह दिखिए, यह दो फंदे हमने घटा लिये हैं और बाकी जो इसकी आपकी यह उल्टी आती है इसमें, तो आपको उल्टी बुन के complete करना ही, यह मैं कर लेती हूं, फि तक इसमें घटा लिए तो बाकी जो रो है वो सारी आप उल्टी बुन के कंप्लीट करेंगे यह नेक बहुत एजी होता है इसके लिए बहुत सारे कमेंट्स आते रहते हैं कि इसको कैसे बनाएं यह सबसे एजी होता है आपको बटन पट्टी के बाद में यहां से फंदे घट गया है तो यहां पर मैं थोड़ा सा आपको क्लोज करके दिखाती हूं यह दिखी यह आप यहां पर देख सकते हैं कि यह तीन फंदे यहां से घटे हैं तो यह जो है पट्टी है अपने आप मुनना शुरू हो गई है तो अभी हम और इसमें घटाएंगे रोंग साइड में हम रो नमबर सेवन यह दिखे मैंने बट्टन पट्टी के फंदे बुन लिए हैं यहां से फिर वैसे करेंगे यह चोथा फंदा हम इसमें डिक्रीज कर रहे हैं यह दिखी ऐसे और बाकी जो सिलाई है वो सारी उल्टे बुन के कंप्लीट करेंगे अपने डिजाइन के हिसा आप से दिखे आपको बस बट्टन पट्टी जो है उसके बिल्कूल अग्जैक्ट साथ वाले दो का एक करते जाने तो आपका यह वी नेक बनता जाएगा तो मैं आभी आपको बता दूंगी कि हमने आगे कितने फंदे लगातार घटाने और उसके बाद कैसे गटाना है तो यहां पर हमने लगातार जो फंदे हैं यह 5 फंदे लगातार हैं तो फ्रेंड्स अब आगे हम हर दूसरी सिलाई में घटाने आफटर 3 रोज हम उसमें फंदे घटाने तो बाक्य जो सिलाई यह समया भूनके कम्प्लीट कर लेते हूँ पिर मैं आपको बताऊंगी आगे कि म साइड में है रो नमबर 11 इसमें देखिए मैंने बटन पट्टी के फंदे यहां बुन लिए हैं तो यहां पर फ्रेंड्स 11 सिलाई जो है रो है इसमें हम यह फंदा नहीं घटा रहे हैं तो हमें सीधी यहां पर आगे अपनी जैसे डिजाइन है यानिके उल्टी सिलाई हमें तो हम उल्टी डाल लेंगे तो हमने क्या किया यह देखिए यहां पर हमने फंदा नहीं घटाया तो अब हम तीन-तीन सिलाईयों के बाद घटाएंगे तो नेक्स्ट में मैं आती हूं फिर मैं आपको दिखाती हूं रोंग साइड में हम रो नमबर 13 यह देखिए मैंने बट तस ग्यारां और बारां तीन सिलाईयां डाली है और तेरवी सिलाई में हमने फंदा डिक्रीज की है अब ऐसे ही आप करते जाओगे ते तीन-तीन सिलाईयां डालके चोती सिलाई में इसका फंदा एक एक डिक्रीज होता जाएगा जैसे आपने अपने तेरमा सिलाई में की ह 13th row में की है तो आप डालोगे 14, 15, 16 तीन स्लाइब डालोगे और 17 स्लाइब में इसका ऐसे फंदे डिक्रीज होगा यानि कि 3-3 स्लाइब के बाद आपको फंदे डिक्रीज करते जाना है तो आपका V-shape का ये नेक बहुत अच्छा बनके आएगा जैसे हम जैन्ट स्वेटर में बनाते हैं जैन्ट स्वेटर में हम 3-4 बार लगातार फंदे डिक्रीज कर लेते हैं उसके बाद हम 3-3 स्लाइब के बाद डिक्रीज करते हैं वैसे ही इसमें भी आपको करते जाना है यहां से after three rows आपको एक फंदा decrease करना है तो यह तब तक करने हैं जब तक आपको आपके shoulder के फंदे ना मिल जाएं जितने आपको चाहिएं और आपका shoulder complete ना हो जाएं अगर आपका shoulder बचा हुआ है और आपके shoulder के ऊपर वाले फंदे पूरे हो जाते हैं आपको चाहिए तो आप डिक्रीज करना बंद कर देंगे और सीधा बुनते जाएंगे तो यह मैं कर लेती हूँ अब मैं तीन तीन से लाइओं के बाद एक एक फंदा डिक्रीज करती जाओंगी तो यह बनता जाएगा तो थोड़ा मैं यह सलाई कंप्लीट कर लेते फिर मैं देखाते हूँ देखे फ्रेंड्स आप यहां पर देख सकते हैं यहां पेंपर की डिक्रीज करण करना हो गया तो यहां से आपके डिक्रीज है ने कर लेते हूँ फिर मैं को दिखाओंगी कि यह बन देखे कि क्ला स्बास्ट में थोड़ी सी बंद करनी पड़े तो आपको वैसे ही बंद करना है जैसे मैंने आपको पहले दिखाया है तो यह तो अभी आपके पास काफी सारे फंदे हैं यहां तक डिक्रीज करने के लिए जितने आपके सीधे फंदे थे जो डिबी बंद की थी वो सारे मैंने यहां तक घटा लिए हैं आप देख सकते हैं कि यहां पर गले की शेप आना स्टार्ट होगी है और यहां पर इदर आपका शोल्डर बन रहा है और जैसे कि मैंने आपको बोला था कि जब हमारे यहां पर फंदे खतम हो जाएंगे यह वाले जो हमने डिब्बी बंकी है तब में आप आगे और बतांगे कि यह वाले डिब्बी कैसे बंकरेंगे यह अभी हमारे फंदे और कम होगे इसमें यह इसाल जा दे हैं तो छलिए यह मैं आपको बता देती देखे फ्रेंड्स यहां पर आप देख सकते हैं कि यह सीधा फंदा जो है एक ही रह गया है अब नेक्स्ट जो शिलाई आएगी उसमें फंदा घटेगा तो मैं आपको बताती हूं कि इसमें कैसे करेंगे देखे फ्रेंड्स यहां पर मैंने बटरम पट्टी के फंदे बून होगे हैं अब यह एक फंदा और जिसका हम व 2 का एग कर रहें यह दोनों हम कर देगे घटा देंगे कर देंगे और यहां पे जो शिलाई है उल्टी बुन के कंप्लीट करेंगे 4 तो यह मैं कर लेती हूं उलटे बुने के कम्पलिट फिर मैं आपको उधर वाली साइड से यह डिबी बंद करना बताऊंगी देखेшज फ्रेंड्स मैंने एक डिपि के यहां पर फंदे बुन लिए हैं दो ही हमारे पास चली हुई हैं ये वाली हमें बंद करनी है क्योंकि इधर से फंदे कम होंगे तो ये देखे कैसे करेंगे ये अभी यहां पर धागा आगे लाएंगे क्योंकि यहां पे जाली आने वाली है तो यहां क्या करते थे हम तीन फंदों को ऐसे बनाते थे तो अब हमें यहां क्या करना है हम इसको ऐसे बना देंगे दो फंदों को बना देंगे जैने कि तीन को नहीं करेंगे क्योंकि तीन को करेंगे तो फंदे हमारे कम हो जाएंगे आप चाहें तो इसको उल्टा भी कर सकते हैं जैसे हमने पहले यहां पे उल्टा रखा हुआ था यह वाला फंदा हमने उल्टा रखा हुआ तो आप इसको उल्टा भी कर सकते हैं देखें कैसे इसको ऐसे करके घुमात कि हमारी बंद हो रही है और आगे हम क्या करेंगे यह फंद सीधे बुनेंगे जैसे हमने पहले डिपभी बंद की थी तो यह वाले फंद हमारे सीधे आगे थे तो यह सीधे बुन लेंगे यहां पर हम कोई भी नहीं फंदा बढ़ाएंगे ना जाली डालेंगे ना हम इसमें घट आएंगे तो यह देखे अब मैं आपको दिखा देते हूं यहां पर यहां पर देख सकते हैं आप यह हमारा लास्ट सीधा फंदा आ गया यहां पर अच्छी तरह से देखिए यहां से हमने यहां तक यह डिब भी रखे यह वाली बंद कर दिये क्योंकि यहां तक हमारे फंदे अभी घटेंगे तो यह मैं उल्टा बुन के कंप्लीट कर लेती हू देखिए फ्रैंट यहां पर हमारे फंदे जो सीधे हो चुके हैं यह एक ही यहां पर डिजाइन अपर चलेगा तो अब आपको क्या करना है कि यहां पर फंदे वैसे ही घटाते जाना है तीन सलाई के बाद एक फंदा यहां पर जब तक आपके पास 22 या 23 फंदे यहां पर इधर से आपके पास 22 जा 23 फंदे ना रह जाएं तब तक आप घटाते जाएंगे और यह आपकी यहां से बटर्म पट्टी रह जाएगी और यह बीच के फंदे यहां तक घट जाएंगे और यहां पर रह जाएंगे 22 जा 23 फंदे और फ्रेंट्स यहां पर मैं आपको एक बात तोर क्लियर कर देना चाहती हूं कि जैसे हमारा स्वेटर जो है यह 100 लंसम फंदों का है कि बैक साइड के हमने 100 फंदे डाले थे तो जैसे आपको बड़ा इसमें बनाना हो जैकट बनानी हो 120 जा 125 फंदों वाली जो बैक साइड में होंगे तो उसमें नैचुरली है कि आगे के भी फंदे जादे रहेंगे तो उसमें क्या करोगे कि जैसे हमने स्टार्टिंग में यहाँ पर लगातार पांच फंदे घटाएंगे लगातार क्योंकि बड़े की जैकट ओगी ये टीनेजर के लिए बना रही हूं है, इसमें फंदे कम हैं, तो उसमें आपको ऐसे करना पड़ेगा, यहां से आपको पांच हमने घटाए हैं, तो आपको लगातार साथ या आठ फंदे यहां पे घटा के उसके बाद वैसे ही आप प्रोसेस करोगे, जैसे मैंने आपको बत देखें, देखी फ्रेंड्स मैंने इसका शूलडर भुनके कम्पुलीट कर लिया है, और इद þर से हमारा ये नेक भी कम्पलीट हो चुक है, तो इसी के साथ ही हमारा ये पॉर्षन resin Понम्पलीट हो चुक है, तो लिए आपको एक बार बता देते हूं कि यह यहां पे मैंने क 9 10 और यह 11 यानिके 22 फंदे मेरे यह शोल्डर के मैंने यहां पर रखे हैं तो आप बड़ों के लिए 26 या 27 ऐसे फंदे रख सकते हैं तो उसमें शोल्डर आपका complete हो जाएगा यहां पर इदर देखी यहां पर border भी आएगा शोल्डर का तो शोल्डर के उपर उपर रहना चाह मैं लगता है तो बाकी फ्रेंड से आपके बच जाएंगे यहां पर बटन पट्टी के फंदे तो इसी के साथ यह complete होता है और यहां पर मैं आपको बता देती हूं कि जब आपको जैसे जितने फंदे शोल्डर के लिए रखने हैं जैसे मैंने 22 या 23 बोलाता रखने के लिए तो यहां पर अगर लग रहा है कि आपका जो है यहां पर तीन तीन के बाद मैंने जो तीन दीन रो के बाद घटाए हैं उसके बाद मेरे पास थोड़ा सा बुनने को काफी पड़ा था और फिर मैंने पांच पांच सिलाईयों के बाद भी दो फंदे यहां पर घटाए हैं दो फंदे तो बाकी जो आप 10-15 लाइए आपकी इसकी सीधी भी बुन सकते हैं जिसमें आप फंदा ना भी घटाएं देखी यहां वे लास्ट घटा रख है मैंने और बाकी की यह सीधा भी आप बुन सकते हैं तो आगे का आप मैं प्रसेस आपको बता देते हूं इसमें प्रस आपको यहां पर दिखाती हूं फिर आपको समझ में आ जाएगा कैसे यह दिखिए अब हम सिरफ यह बटन पट्टी ही बनाएंगे तो जितनी जितनी सलाईयां हमने रैड और क्रीम की डाली है बटन पट्टी में भी वैसे ही हम बनाते जाएंगे यह दिखिए अब यहां पर हमारी यह चेंज होने वाली क्योंकि पूरा हो चुका है यह तो यहां हम रैड लगाएंगे जैसे यह हम बटन पट्टी वैसे ही चेंज करते हुए कलर को वैसे ही आपको वूल का कलर जो है चेंज करते हुए जाना है उतनी उतनी सिलाईयों के बाद ही यह देखिए यहां पर हमारे पास आ जाएंगे दो चार छे और यह एक साथ फंदे साथ फंदे यह बटन पट्टी के आगे अब यहां पर हमें शूल्डर नहीं बुनना है इसको हम यहीं से वापिस कर लेंगे यह देखिए ऐसे बटन पट्टी को बुनते हुए जाना है कि यहां को इसका पता भी होगा बट बहुत सारे लोगों को पता नहीं होता है तो फिर मेरे से पूछते हैं कि बैक साइड में हम क्या लगाएं इसमें बैक साइड का गला कैसे बनेगा तो फ्रेंट्स यह देखिए यहां पर यह बटन पट्टी बनती जाएगी बैक साइड इदर से बनाएंगे और हाफ हम राइट साइड के पल्ले से बनाएंगे तो बैक साइड के बीच में जाके इसको जोड़ेंगे यह दिखिए यह बस अब आपको बटन पट्टी इतनी ही बनाते जाना है यह दिखिए ऐसे इस गले की बहुत बार फर्माईश आती है कि बनाना बताएं बनाना बताएं तो यह मैं आपको बता रही हूँ तो ऐसे ही यहां से फिर से हम टर्न कर लेंगे इसको यह दिखिए ऐसे और सिर्फ के सिर्फ यहां पे यह देखिए यह मैंने छोड़ दिया यहां से अब नहीं बुनेगे सिर्फ यह वाले फंदे जो बुन-बुन के बटन पट्टी बनाते जाएंगे मैं अब यह आपको बैक साइड का भी दिखाती हूँ देखिए फ्रेंड्स मैंने यहां पे बैक साइड भी इसके पीछे रखा है तो आपको क्या करना है यह देखिए यहां पे आपका शोल्डर यह जूड जाएगा यह फंदे यह मैं बाद में बताऊंगी आपको इसको जोड़ना तो यहां पे आप देखिए यह जब पट्ट पट्टी कितनी बनाई है उसी हिसाब से आपने इसको बनाना है तो यह मैं यहां पे कंप्लीट कर लेती हूं इसी के साथ फ्रेंड्स जो आपका लेफ्ट पल्ला है यह बनके त्यार है तो अब आप भी अराम से बनाई है इसमें कोई भी दिकत नहीं आएगी और यह जो झाल झाल झाल